कैसे आप सभी लोग, उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। आज हम बात करने वाले हैं रिफंड के बारे में। जब भी आप किसी ecommerce साइट से ऑर्डर करते हैं, चाहे वो अमेज़न हो, फ्लिपकार्ट हो, मिंत्रा हो, कोई भी साइट हो, तो आप उसमें वो चेक करते हैं कि आपके प्रोडक्ट में रिफंड है या नहीं है, तो कितने दिन तक अवेलेबल है। तो यही सेम चीज़ हमें अपनी ecommerce साइट में भी प्रोवाइड करानी होती है, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट फीचर होता है। क्योंकि इससे बेसिकली आपका जो ट्रस्ट होता है, जो कस्टमर का जो ट्रस्ट होता है आपकी साइट पे बढ़ता है। तो इसे हम कैसे प्रोवाइड कर सकते हैं, क्योंकि नॉर्मल जो रिफंड होता है उसमें काफ़ी सारे फीचर्स अवेलेबल नहीं होते हैं। जैसे किसी ने पंद्रह प्रोडक्ट ऑर्डर करे, पंद्रह में से उसे एक रिफंड प्रोडक्ट कराना है, सारे सारे तो रिफंड नहीं कराने, तो वो नॉर्मल में अवेलेबल नहीं होता। तो उसके लिए you have to use add on feature. तो हम उन एड ऑन के बारे में बात करने वाले हैं। तो उसके लिए हम बात करने वाले हैं advance refund system for the WooCommerce के लिए। Of course it's going to be paid one, it's a eighty dollar plugin जो है इसमें काफ़ी सारे बेनिफिट्स हैं, काफ़ी सारे बेनिफिट्स हैं। जो मेन बेनिफिट्स हैं मैं आपको उनको बताता हूँ। तो ऑलरेडी मेरे पास ये plugin है, तो फर्स्ट मैं इसको इंस्टॉल करता हूँ। बाय the way आपको इंस्टॉलेशन अब तक ऑलरेडी पता होगी, अगर नहीं पता है तो देख लीजिए। आपको आप, आप plugin ऑप्शन में जाना है, एड चूज़ में जाना है, जहाँ भी आपकी plugin है उसे आप वहाँ से इंस्टॉल कर सकते हैं, इंस्टॉल now करके। तो ऑलरेडी मेरे फोल्डर है, तो जस्ट मुझे इसे एक्टिव एक्टिव करना होगा। तो मेरे पास ऑलरेडी plugin है तो मैं इसे एक्टिव कर देता हूँ, ठीक है। तो इस तरह से अगर जैसे मेरे में ऑलरेडी अवेलेबल था तो फिर मेरे में एक्टिव का ऑप्शन आया, आपके में नहीं होगा तो आपको वो इंस्टॉल का ऑप्शन दे देगा। Then यहीं पे हम सेटिंग्स के ऑप्शन में जाते हैं यहीं से, तो यहाँ पे आपको बेसिक सेटिंग मिल जाएगी कि आपको रिफंड अलाउ करना नहीं करना है, ठीक है। तो हम यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। Then कितने दिन तक आपको रिफंड देना है, suppose thirty days, fifteen days, ten days, क्या आपके रिफंड रिफंड पॉलिसी आपके उस पर डिपेंड करता है। क्या रिफंड में टैक्स रिफंड करना है, सपोज आपने वो प्रोडक्ट लिया तो ऑफकोर्स आप टैक्स भी रिफंड करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आपको कोई रिक्वेस्ट एक्सेप्ट करनी करनी है, ये सारे ऑप्शंस यहाँ पे आपको आएंगे। फिर यहाँ पे आता है रिफंड ऑटोमेटिकली करना है या मैनुअली करना है, तो ऑफकोर्स स्टार्टिंग में आपको मैनुअली और बाद में भी आपको मैनुअली करना, पर मिनिमम कितना ऑर्डर, सपोज आपके में कोई ऑर्डर वैल्यू है जो दस रुपये है, ठीक है, तो आप उसको रिफंड करना चाहते हैं नहीं करना चाहते, ये आपके रिफंड पॉलिसी पर डिपेंड करता है। Then आप उसको यहाँ पे चीज़ कर सकते हैं। फिर इन केस कुछ प्रोडक्ट होते हैं जिनमें रिफंड आपको नहीं देना है, तो उस पर क्या sorry this this product is not available for refund, जो भी आपको मैसेज देना डिस्प्ले कराना है उस जगह पर आप उसे डिस्प्ले करा सकते हैं। पर अब यहाँ पे क्वेश्चन आता है, जब भी कोई रिफंड के लिए अप्लाई करेगा तो वो पूछे, आप पूछेंगे क्यों रिफंड करना चाहते हैं, तो वहाँ पे वो कोई इसकी फ़ोटो अपलोड कर सकता है। तो फ़ोटो कितने एम बी की होगी वो ऑप्शन यहाँ से अनेबल होगा। Then अगर आपको कूपन कोड ऑप्शन अलाउ करना है तो वो यहाँ पे आप डेज, नंबर ऑफ डेज वगैरह दे सकते हैं। जीरो का मतलब होता है कि वो एक्सपायर नहीं होगा। तो ये बेसिक सेटिंग है जो आप कर सकते हैं, ये आपके रिफंड पॉलिसी पर डिपेंड करती है कि जो भी आपकी रिफंड पॉलिसी होगी उस पर जब भी कोई रिफंड रिक्वेस्ट करेगा वो आपको इस सेक्शन में यहाँ पे दिखेगी। अब किसी प्रोडक्ट को सपोज रिफंड के लिए हमें अलाउ नहीं करना है तो उसके लिए क्या करना है, पहले प्रोडक्ट पे चलते हैं।
तो यहाँ से हम ये के बी ग्रुप का प्रोडक्ट लेते हैं, एडिट करते हैं। एडिट करने के बाद तो इसको सिंपल प्रोडक्ट में कन्वर्ट करते हैं। तो यहाँ पे आपको रिफंड ऑप्शन पे आपको ऑप्शन आ गया, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन आया कि आपका ग्लोबल वैल्यू आप जो सेट करना चाहते हैं कि आ, ये प्रोडक्ट रिफंड हो सकता है नहीं हो सकता, रिफंड बाय डिफॉल्ट होता ही तो इसको हम सेट कर देते हैं नॉन रिफंडेबल। और मैं इसको अपडेट करके आप उसको दिखाता हूँ कि आपको भी कैसा दिखेगा। तो व्यू प्रोडक्ट पे जाते हैं। ओके, ये ग्रुप प्रोडक्ट था तो इसलिए इसमें हमारे पास रेट हमने सेट ही नहीं किया हुआ है, तो इसलिए हमको नहीं दिख रहा, तो हम इसमें इसकी जगह पे दूसरा प्रोडक्ट ले लेते हैं। तो इसको वैसे मैंने ऑलरेडी सेट किया था, तो let's see इसमें अभी भी सेट है, तो एडिट का ऑप्शन कर देते हैं। तो यहाँ पे आपको दिख रहा है this product is not for refundable. तो इस तरह से आपको मैसेज डिस्प्ले होने लगेगा अगर आप किसी प्रोडक्ट को सेट करते हैं कि वो रिफंड के लिए अवेलेबल नहीं है तो, ठीक है। देन आपके पास यहाँ पे ऑप्शन है, अगर आप चाहते हैं कि प्रोडक्ट रिफंडेबल हो पर सिर्फ सेवन डेज़ के लिए, तो यहाँ पे आप वो दो दिखा सकते हैं। तो यहाँ पे अगर आपको कोई स्पेशल कस्टम मैसेज देना है कि रिफंडेबल है पर पर्टिकुलर टाइम पीरियड का स्पेसिफिक प्रोडक्ट, तो वो सेटिंग्स आप हर प्रोडक्ट की आप अपने इंडिविजुअल प्रोडक्ट में जाके भी कर सकते हैं, ठीक है। अब बात आती है कोई अगर प्रोडक्ट को रिफंड कराना चाहता है तो कैसे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमने होम पे जाते हैं तो हमारे पास ऑलरेडी काफ़ी सारे प्रोडक्ट हैं, अराउंड हमारे पास थर्टी प्रोडक्ट्स ऑलरेडी हैं, थर्टी प्रोडक्ट टू प्रोडक्ट्स ऑलरेडी हैं थ्री थाउजेंड रुपीज़ के, थ्री थाउजेंड का पर प्रोडक्ट है, और टोटल सिक्स थाउजेंड रुपीज़ के हमारे पास प्रोडक्ट है। तो हम एक प्रोडक्ट और ऐड कर देते हैं, इस प्रोडक्ट को हम और ऐड कर देते हैं। अब हमारे पास टोटल तीन प्रोडक्ट हो गए, दो प्रोडक्ट, ठीक है। तो हमें आप चेकआउट पे जाते हैं, जो भी आपकी इन्फॉर्मेशन है उसको प्लेस किया, अपने ऑर्डर को प्लेस किया, तो यहाँ से आपका ऑर्डर प्लेस हो गया। अब यहाँ से हम अपने जो भी ऑर्डर वैल्यू आया वहाँ पे जाएंगे, ऑर्डर को चेक करेंगे। तो यहाँ पे जो भी ऑर्डर आया है उसको जाके यहाँ पे इसको हम पहले कंप्लीट कर देते हैं, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास, हाँ, तो यहाँ पे रिफ़ंड का ऑप्शन आ जाता है। सपोज हमें इस प्रोडक्ट का एक वेरिएंट को रिफ़ंड करना है तो यहाँ पे रिफ़ंड कर सकते हैं। रीज़न ऑफ रिफंड आपको देना है तो आप यहाँ से रिफ़ंड पे क्लिक करेंगे तो हम स्पेसिफिक एक प्रोडक्ट को, दो प्रोडक्ट है उसमें से एक प्रोडक्ट को हमको रिफ़ंड करना है, तो हम यहाँ से रिफ़ंड की रिक्वेस्ट यहाँ से अप्रूव कर सकते हैं। तो ये प्रोडक्ट यहाँ से रिफ़ंड हो जाएगा। तो देख सकते हैं माइनस थ्री थाउजेंड रुपीज़ आ गया, यहाँ पे रिफ़ंड हो गया। अब इस चीज़ को हम चेक करते हैं कि रिफ़ंड हुआ नहीं हुआ यूज़र एंड से। तो आपको यूज़र के डैशबोर्ड पे जाना है। यहाँ पे आपके पास एक ऑप्शन आ जाएगा माई रिफंड रिक्वेस्ट। अभी हमने यहाँ से कोई अप्लाई नहीं किया तो वो यहाँ पे आ जाता है। तो ऑर्डर पे जाएंगे तो जो मेरा लेटेस्ट ऑर्डर है देखिए उसमें कुछ अमाउंट कट चुका है। तो व्यू प्रोडक्ट पे जाएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारा रिफंड क्या गया। अगर हमें किसी प्रोडक्ट का आस्क को रिफंड करना है तो हम यहाँ से चाहे तो रिफंड के लिए दोबारा यहाँ से अप्लाई भी कर सकते हैं, वो रिफंड रिक्वेस्ट आपको यहाँ पे दिखेगी। तो इस तरह से हम ADVANCED REFUND OPTION को यूज़ करते हैं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप मुझे पूछ सकते हैं। See you in the next video, till then bye.